पहुत अच्छे से विद्याध्यन करते हैं वेद शास्त्रों में पारंगत हो गए और वहीं उल्टा धुन्धकारी विशयों में लिप्त हो गया विशय वासना पर गई नशा साब करने लगा जब एक बार अपने पुत्र के ऐसे कृत्य देखकर आत्म देव बहुत क्रोधित भी हुए लेकिन करें क्या तो उसी जंगल में जाकर बैठ गए एक आंत में उसी रास्ते से गोकरन जी गुजरे और उन्होंने देखा पिता जी आप पिता जी ने पूरी बात बताई गोकरन जी ने कहा रे पिता जी और बड़ा सुन्दर उपदेश गोकरन जी ने दिया जी